Hey guys, welcome back to my YouTube channel. And guys, शायद आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस करी होगी कि कुछ एप्लीकेशंस ऐसे होते हैं जो आपको playstore पर अवेलेबल नहीं मिलते, उनका आपको अलग से ए पी के इंस्टॉल करना पड़ता है किसी थर्ड पार्टी साइट से। सो गाइस, ऐसा क्यों होता है, आज इस वीडियो में हम यही बात कर रहे होंगे। So guys, basically Google Play की कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं। अगर कोई application in terms and conditions को फुलफिल नहीं करता है तो गूगल प्ले की टीम उन एप्लीकेशंस का सफाया कर देती है गूगल playstore से। सो गाइस, क्या है वो टर्म्स एंड कंडीशंस? वो टर्म्स एंड कंडीशंस ये हैं कि अगर कोई एप्लीकेशन गूगल प्ले की प्राइवेसी पॉलिसी या कॉपीराइट एग्रीमेंट को वायलेट करती है, या फिर वो एप्लीकेशन किसी illegal activity like data theft and piracy में इन्वॉल्व है, यानी उसमें वो डेटा किसी थर्ड पार्टी को सेल कर रहे हैं या किसी तरह से यूज़र के डेटा को मिसयूज़ कर रहे हैं, या फिर उस एप्लीकेशन में मेजर फ्लॉज एंड बग्स हैं, सो इस केस में भी यूज़र को बेटर एक्सपीरियंस प्रोवाइड करवाने के लिए गूगल प्ले की टीम गूगल playstore से इन जैसे ऐप्स का सफाया कर देती है। सो गाइस, ये था मेरा आज का fact video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में। Till then bye bye.